गाडियां आज के समय में आपकी जिन्दगी का एक एहम विस्सा बन गई है चाहिट सी बात है इसमें पेट्रोल तो आपको रोज की डलवाना परता होगा गर हम जितना पेट्रोल एडिवर डलवाते हैं वह उतनी देर तक चलता नहीं गितना हम सोचते हैं इसकी बड़ी वजा है पेट्रोल पंपो पर पेट्रोल वालों की ठगी पेट्रोल पंप वाले बहुत चालाक होते हैं उन्होंने अपना मीटर्स पहले से ही सेट किया होता है आपको शायद ये ना पता हो कि पेट्रोल पंप वाले लीडर्स के हिसाब से मीटर सेट नहीं रखते वे अपनी मर्जी के हिसाब से मीटर को सेट करते हैं ताकि उनको डबल फायदा हो हम जितना पेट्रोल डलवाते हैं वह उतना होता ही नहीं बल्कि उसका 60% ही होता है पर अब आपको फिकर करने की ज़रूरत नहीं हमने इस ठगी से बचने के लिए यह ठोस आइडिया निकाला है जो की काम करता है इस आइडिया से पेट्रोल पंप वाले आपको कभी भी नहीं लूट सकते और जितने आपने पेसे दिये होंगे आपको पूरा का पूरा उतना ही पेट्रोल डीजल मिलेगा बस आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना होगा जब आप पेट्रोल डलवाने जाएं तो पेट्रोल डलवाते वक्त किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए आईए हम आपको बताते हैं सबसे पहले जब भी पेट्रोल डलवाएंगे तो सिर्फ उतने लीटर्स का डलवाएं जो तीन के साथ बुड़ा हो जाए मेरे कहने का मतलब है कि हमेशा पेट्रोल 3 प्लस लीटर, 6 प्लस लीटर, 9 प्लस लीटर, 12 प्लस लीटर के बीच में डलवाएं पर अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा ही क्यों मैं आपको बता दूँ दरसल पेट्रोल पंप वालों की ठगी इन मीटर्स के बीच सेट नहीं हो पाती दूसरा तरीका है कभी भी पेट्रोल लेडी जल रात को 10 बजे के बाद न डलवाएं और सुबह हमेशा 6 बजे के बाद ही पेट्रोल डलवाएं अगर आप इस टाइम के बीच पेट्रोल लेडी जल डलवाएंगे तो आपको ठगी से कोई भी नहीं बजा सकता तरीका है कि इस बात का खासा ध्यान रखा जाए कि जब भी आप किसी पेट्रोल पंप वाले से पेट्रोल डलवाएं तो हमेशा पेट्रोल पाइप की नोजल उपर रखकर डलवाएं जब भी पेट्रोल पंप वाले उसे नीचे रखकर पेट्रोल डालें तो समझ लेना आपको पेट्रोल की ठगी हो रही है इससे सबसे बड़ा फायदा आपको ये होगा कि इससे आपकी बाइक, इस्कूटर और गाड़ी का एवरेज भी बहुत बड़ेगा अगर आप इतने लीटर्स में पेटरोल डीजल डलवाते हैं तो यह तीन तरीके हैं जिससे आप पेटरोल की ठगी से बच सकते हैं और हमेशा उतना पेटरोल डलवा सकते हैं जितने पेशे देंगे तो दोस्तों, अगर यह जानकार यह आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें MFY News, हमेशा सच के साथ